उत्तर भारत से लेकर मद्द भारत में इन दिनों भीसन गर्मी पड़ रही है कई जिले लू की चपेट में आ गये है मद्द प्रदेश के बाला घाट की बात करें तो यहां पर बीते तीन दिनों के भीतर टेंपरेचर जो है वो 44 डिगरी से पार जाते हुए नजर आ रहा है आज शोमार को भी बाला घाट जिले में जो अधिक्तम तापमान है 44 डिगरी से पार नजर आया जिसके चलते आम जन जीवन तो प्रभावित हुआ ही साथ में वन्य जीव और पसु पक्षियों पर भी इसका व्यापक असर देखने मिल रहा है इतनी गर्मी के अभी मैं आ रही थी तो मैंने देखी चमकादर भी नीचे पड़े हुए थे मैं वही सोची कि हो क्या रहा है आपको लगता है कि गर्मी के वज़र से चमकादरों की मौत हो रही है यहाँ बिलकुल लगता है इतनी गर्मी है सर आम बात है कोई भी हो चमकादरों इंसानों सभी के साथ ऐसा होगा आप गर्मी में कालेज जाते हैं आने जाने में भी कुछ परिशानी हो रही आप लोगों सर बहुत परिशानी होती है इतनी दूप लगती है कि इंसान कालेज जाने में भी बहुत दिक्कत हो रही है इस समय मैं बालाघार शहर के मोती तालाब गार्डन में मौजूद हूँ और आप यहाँ पर देख सकते है मेरे दाही निवोड एक मोती तालाब का एक सुन्दर्शा द्रश्य है और यहाँ पर अनेक जो है जो पक्षी है यहाँ पर इस समय गर्मी से बचने के लिए तालाब म चमगादर प्रजाती के यह पक्षी इन दिनों भिशन गर्मी की वज़े से काफी हताहत और परिसान नजर आ रहे है गर्मी कम होते ही यह तालाब में पानी के लिए उतर रहे है तो कुछ पक्षी जो है पेडों पर लटकने के बाद वहाँ पर भिशन गर्मी के चलते नीच गिर कर तडब तडब कर मरते हुए भी नजर आ रहे है तो कुछ इस तरह का हाल बालाघार जिले में देखने मिल रहा है लगातार यहाँ पर जो है तापमान जो है बढ़ते हुए नजर आ रहा है और इसी के चलते नावतप्पा की भिशन गर्मी लोगों के लिए अशहनिय पीड़ा का काम कर रही है आगे हम इस पूरे मसले पर जो पसूची की सख है उनसे चर्चा करेंगे और समस्त है कि यह जो चमगादर पक्षी है इनके मरने की मुख्य वज़ा क्या है उन्होंने किस तरह से यहाँ पर शेंपल लिये है देखे कल शाम को मुझे खबर मिली थी कि मूती गार्डन जो है उसके बाउंडरी के असपास कुछ एक पक्षी मरे पाए गए है तो उस सुबह मैंने जाके वहाँ पर जाजा जाजा लिया तो लगवाँ मुझे कम 40-50 जो चमगादर है बुमरत वस्ता में पाए गया है अश्तिंग उसके हमने किये हुए है लेकिन जैसा कि और चस्मिती दों से भी और हमने चर्चा की आसपास रहागी रसोनों ने का एक सर यह जो पशु जो मर रहे है उनकी मृत्तियों का समय सामय ता दो पहर तेजगर्मी की समय रहा ता दो तीन बजी का सबास चार बजी का स तो यह सही है कि टेमपरेचर बहुत जादा है ऐसे में जादा संभवने यह वेक्ति की गई कि सायद जो हाई रज टेमपरेचर है तापमान बहुत जादा है उसके कान से लू लगने से उनकी पक्षियों की मृत्ति हो रही है